जाव मी सीवी जो हाल ही में लोंचुआ है और आज मैं स्पार्कलिंग ब्लेक कलर का अन्बोक्सिंग बताने वाला हूँ और इस फोन का डीटेल रिव्यू दो तीन दिन में ही में अपलोड करने वाला हूँ फोन में वेलवेट 8GB क्लास लगा है, OLED काउट डिस्प्ले मिल जाती है, स्नैप्रेगन 778G प्रोसेसर मिल जाता है, सूपर स्लिम डिजाइन, फास चार्जिंग और ये वीडियो में रेफरेंड ने चाहिना से सेर किया है ताकि में लेटेस अपडेट सबसे पहले आपको देश जैसे हमने वीडियो अपलोड करते हैं, तो ये है Xiaomi CV का बॉक्स, बॉक्स की प्रोफाल भी स्लीम नजर आती है, बॉक्स के प्लास्टिक व्रेप को हटा लेते हैं, फोन में तीन वेरियांट्स मिल जाएंगे, 8128, 8256 and 12256, बॉक्स काफी डिजाइनर देखने को मिल जाता ह और बॉक्स के उपर फोन की ब्रांडिंग देखने को मिलती है, और बड़े से लेटर में CV लिखा हुआ मिलता है, बॉक्स के लीट को ओपन कर लेते हैं, इस काटबोर बॉक्स को थोड़ी देर के लिए साइड में रखते हैं, और यह Xiaomi CV फोन, फोन के प्लास्टिक व्रेप क रिमूव कर लेते हैं, और IMEA sticker को भी हटा लेते हैं, तो यह है sparkling black color में, फोन क्या stargazing design के साथ आता है, तो यहाँ पर यह cardboard box में क्या content मिलता है, वो देख लेते हैं, इस box में SIM ejector tool, user manual और clear case दिया गया है, जाओमी CV की design और build की बात करें तो फोन का back well wet easy glass से पना है, जहाँ प feeling in the hand, और back में fingerprint भी आसानी से नहीं देखने को मिलेंगे, और sleepery भी नहीं है, फोन की wideness 71.5 mm तक है, यानि फोन बोडी में narrow देखने को मिल जाता है, साथ में फोन का weight भी करीब 166 gram का ही है, इस segment में यह world का सबसे हलका phone के सकते हैं, और thickness भी करीब 6.98 mm की है, यानि पतला भी है फोन की frame aluminum की बनी है, फोन में display की बात करें तो 6.55 inch की center punch hole वाली flexible OLED display मिल जाती है, जो cloud है, जो ultra premium feel देती है, resolution full HD plus मिल जाता है, साथ में 10 bit colors और 100% DCI-P3 white color गमुट मिल जाता है, और 120 Hz की fast refresh rate मिल जाती है, जो बहुत ही अच्छी बात है, और इसकी maximum brightness level भी 800 nits तक मिल जाती है, तो display Dolby Vision को भी support कर दे, तो all our phone में multimedia experience काफी अच्छा मिलेगा, ये selfie centric phone है, तो selfie के लिए 32 megapixel का front camera दिया गया है, जहाँ पे auto focus का feature भी मिल जाता है, और वहाँ पे micro slit light भी दी गई है, यानि low light में अच्छे photos मिल पाएंगे, फोन का detail review में दो दिन बाद ये upload करने वाला हूँ, जहाँ पे performance, gaming और camera का in-depth review देखेंगे, तो इसके लिए चैनल को subscribe करना ना बुले, साव में CV के performance की बात करें तो phone में 778G processor लगा है, जो 5G connectivity के साथ आता है, और ये mid segment का flexib processor भी कह सकते है, जो 6NM platform पे बना है, साथ में UFS 3.1 storage भी मिल जाता है, phone चलता है MIUI 12.5 पे जो बना है Android 11 के उपर, phone में battery की बात करें दो, 4500 image की battery मिल जाती है, phone की profile and design इतनी compact है, लेकिन battery भी enough दी गई है, जो अच्छी बात है, मुझे लगा था है, इसमें battery 4000 image तक ही मिलेगी, लेकिन 4500 मिल जाती है, जो एक अच्छी बात कह सकते हैं, और battery को charge करने के लिए 55W का fast charger मिल जाता है, जो box में नहीं मिलता है, लेकिन अलग से मिल जाएगा, phone की price, gaming, performance और in-depth चैसे कि मैंने बताया, वो मैं इसके depth review में बताऊँगा, जो दो दिन बाद ही upload करने वाला हूँ, और दोस्तो ऐसा सुनने में आया कि Xiaomi CV का pro version भी जल्दी ही आने वाला है, तो दोस्तो इस वीडियो मे करके हमारी tech team को join कर लिजे, ताकि आपको latest awesome tech update की notification सबसे पहले मिल सेगे, जैसे हम नया वीडियो अपलोड करते, तो दोस्तों मिलते हैं अगले latest tech update के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, have a great day and keep smiling. झाल